तो ये जो कॉन्सेप्ट था hybridisation का, this was offered obviously by those जिन्होंने वैलेंस बॉन्ड थ्योरी प्रपोज करी थी। कौन? महान लिनस पॉलिंग एंड ऑफ कोर्स उनके साथ स्लेट पर लिखने वाले स्लेटर जो भी थे, है ना। उन्होंने कहा कि hybridisation, पहली चीज तो उन्होंने कहा कि ये एक काल्पनिक आइडिया है, एक हाइपोथेटिकल इमेजिनेशन है। क्यों? हम इसके माध्यम से सही सही बॉन्ड स्ट्रेंथ और बॉन्ड एंगल का प्रेडिक्शन करना चाहते हैं। बॉन्ड स्ट्रेंथ और बॉन्ड एंगल सही प्रेडिक्ट कर सकें, इसलिए कल्पना करी गई है किसकी, hybridisation नाम के एक कॉन्सेप्ट की। वास्तव में इसको होते हुए किसी ने देखा नहीं है, ठीक है। इसमें क्या है, उन्होंने कहा, समझाया कि hybridisation नाम की एक प्रोसेस है, इसमें अलग-अलग तरह की atomic orbitals मिक्स हो जाती हैं। लोग चिढ़ गए, कहने लगे ऐसा दूध में चीनी घुल जाया करती थी, ऐसे ऑर्बिटल भी मिक्स होने लग गए एक दूसरे में, क्या बदतमीजी है, क्या तरीका है ये। अब चिढ़े नहीं, इसका मतलब सिर्फ इतना सा है कि एस और पी अलग-अलग ऑर्बिटल्स थे, कुछ ऐसा हुआ कि वो रूप बदलकर शूर्पणखा की तरह बिल्कुल एक जैसे चार ऑर्बिटल बन गए, और जो कुछ हुआ उसको हमने एक नाम दे दिया, हमने कहा वो हाइब्रिडाइज हो गए। अच्छा, तो कहीं भी कोई भी कैसे भी हाइब्रिडाइज हो जाता है क्या? बड़े बड़े सब अपना रूप बदल लेते हैं? नहीं, इसके लिए शक्तियां चाहिए आपको। कैसे? उन्होंने कहा कुछ और कुछ गाइडिंग रूल्स या प्रिंसिपल्स बनाए उन्होंने। क्या था? उन्होंने कहा कि ऑर्बिटल्स जो मिक्स हो रही हैं, जो हाइब्रिडाइज हो रही हैं, orbitals undergoing hybridisation must have same और नियरली सेम एनर्जी। या तो उनकी एनर्जी बिल्कुल एक जैसी हो या हल्की सी अलग हो सकती है, पर कोई बहुत ज्यादा गैप नहीं हो सकता एनर्जी में, अदरवाइज वो मिक्स नहीं हो पाएंगी, अदरवाइज उनका hybridisation नहीं हो पाएगा। ठीक है, फिर और कुछ, ये तो था मिक्सिंग किसकी होगी, उन ऑर्बिटल्स की मिक्सिंग हो सकती है जो सेम या नियरली सेम एनर्जी की है। मिक्सिंग के पहले वो थी, मिक्सिंग के बाद क्या होगा, जितने ऑर्बिटल्स मिक्स हो रहे हैं उतने ही नए हाइब्रिड ऑर्बिटल बनेंगे। तो number of orbitals undergoing hybridisation is equal to the number of hybrid orbitals produced. ठीक है, all the third point, all the hybrid orbitals have same shape and energy. वो तो hybridisation तो हुआ ही इसलिए था कि ऑर्बिटल्स एक जैसे हो जाएं, तो वो हो जाते हैं, यही तो लक्ष्य था उनका। तो हम कहते हैं all the hybrid orbitals have same shape and energy. S अलग थी, पी अलग थी, पर जो मिक्सिंग के बाद बनेगा वो सबका शेप एक जैसा होगा, सबकी एनर्जी एक जैसी होगी और प्रॉपर्टीज उनकी एक जैसी ही होंगी। ठीक है, एक छोटा सा सवाल हो जाए, जैसे अगर मान लीजिए आपके पास अलग-अलग ऑर्बिटल्स दी हुई हैं, तो क्या हम कमेंट कर सकते हैं कि कौन मिक्स करेगा कौन नहीं? जैसे वन एस और टू एस है, इनको मिक्स करा दें? नहीं, वन एस टू एस से, टू पी थ्री पी से ऐसे करके मिक्स नहीं होते। प्रिंसिपल क्वांटम नंबर अगर अलग है तो मिक्सिंग कठिन होती है। क्यों? क्योंकि एनर्जी गैप ऑर्बिटल्स में काफी ज्यादा है। टू एस और टू पी मिक्स कर सकते हैं, चलेगा। एक ही शेल के दो सब शेल्स हैं और वो भी एस और पी काफी करीब होते हैं, तो उनमें मिक्सिंग हो जाती है। थ्री एस थ्री पी और थ्री डी आपस में मिक्स हो जाए चलेगा। थ्री एस और थ्री पी तो हो सकते हैं, वैसे थ्री डी थोड़ा ज्यादा है तो स्पेशल कंडीशंस में थ्री डी भी मिक्स हो जाता है, लेकिन हमेशा थ्री डी मिक्स हो आवश्यक नहीं। तो थ्री एस और थ्री पी थ्री डी के साथ मिक्स हो सकता है, थ्री एस और थ्री पी तो हमेशा हो सकते हैं, और स्पेशल कंडीशंस में कौन सी है वो स्पेशल कंडीशंस बता देंगे, और स्पेशल कंडीशंस में थ्री डी भी मिक्स हो सकता है। पर क्या थ्री एस के साथ फोर डी और फाइव एस ये सब मिक्स करा दे? ये ऐसा नहीं, प्रिंसिपल क्वांटम नंबर चेंज करेगा तो ऐसा मिक्सिंग अलाउड नहीं है, you can't mix like this. ठीक है। अच्छा, अगला है जो हम पहले बोल चुके हैं, कौन सा? जितने ऑर्बिटल्स की मिक्सिंग हो रही थी उतने ही ऑर्बिटल्स, आ, का प्रोडक्शन होगा या उतने ही हाइब्रिड ऑर्बिटल्स बन जाएंगे। ठीक है। हम्म। फिर <clears throat> एक बार देखिए एस और पी मिक्स हो रहे हैं, क्या बन रहा है? एस था, पी था। एक खास बात देखिए आप, अगर बीच में एक प्लेन बनाएंगे तो उस प्लेन के ऊपर और नीचे एस हूबहू एक जैसा है, पी हूबहू एक जैसा है, लेकिन यहां पे अगर आप देखें इसके ऊपर और नीचे डी, ये हाइब्रिड ऑर्बिटल एक जैसे नहीं है। हो सकता है आप कहें कि यहां क्यों बनाया है, ये प्लेन यहां बना दीजिए, यहां बना देते हैं, तब भी ऊपर एक लोब बड़ा है, दूसरा लोब छोटा है, अलग किस्म के हैं। इनका असली शेप तो वैसे कुछ ऐसा होता है। अच्छा, तो फिर ये ऐसा फूलों जैसा क्यों बना रखा है? ये स्टाइलाइज्ड ऑर्बिटल कहे जाते हैं कि भाई असली शेप ऐसा है पर उनको बनाना, ड्रॉ करना थोड़ा डिफिकल्ट है, तो लोग उसे सिंप्लीफाई करके ऐसा कर देते हैं, ऐसा बोल देते हैं, पर एक्चुअल शेप उसका इस तरह का होता है। ये है हाइब्रिड ऑर्बिटल का शेप। अच्छा, फेजेस अलग हैं, हाँ, ऐसे ऐसे गिन लेते हैं इस तरह से। ठीक है। इसमें जो बड़ा लोब होता है वो किस काम आता है? वो बॉन्ड्स बनाने के काम आता है, और छोटी दुम जो है वो, वो टाइम पास है, उसका कोई रोल नहीं होता। ठीक है, तो the bigger lobe of hybrid orbitals actually, uh, does the overlapping and it takes place, uh, या it takes part in the bond formation. ठीक है, एक चीज और है, अब हाइब्रिड ऑर्बिटल का नाम कैसे देते हैं? हमने कहा था एस पी या डी मिक्स होंगे तो हाइब्रिड ऑर्बिटल बनेगी। तो मान लीजिए जितने एस ऑर्बिटल, एस तो एक ही होता है, एक प्रिंसिपल क्वांटम नंबर में एक एस होता है और दूसरे प्रिंसिपल क्वांटम नंबर की एनर्जी बहुत अलग हो जाती है, तो three S can not mix with two S या फोर एस, तो एस तो एक ही रहेगा, एस तो एक ही है।
पी ऑर्बिटल एक हो सकते हैं, दो हो सकते हैं, तीन हो सकते हैं। डी ऑर्बिटल भी एक या दो या तीन कैसे भी हो सकते हैं। तो अगर एन है उन पी ऑर्बिटल्स की संख्या, एम है उन डी ऑर्बिटल्स की संख्या, तो एक hybridisation को डायरेक्ट नाम कैसे लिखते हैं? एसपीडी के टर्म्स में लिख सकते हैं। कैसे? एक एस और एक पी मिक्स हुए तो लोगों ने कहा तू एसपी है। एक एस और दो पी आए तो कहा कि sp2 है। एक एस और तीन पी आ गए तो बोला sp3 है। एक एस तीन पी एक डी, sp3d, ऐसे ऐसे करके नाम रखते हैं। तो जनरल नाम है SPNDM, जहां एन और एम क्या है, जितनी पी या डी ऑर्बिटल्स की संख्या है उतना एन और एम पावर में चढ़ा देते हैं। sp, sp2, sp3, sp3d, sp3d2, sp3d3, ऐसे sp3d4 rare है, असंभव नहीं होता है। अच्छा, तो ये हाइब्रिड अलग अलग किस्म के hybridisation है। हाँ, अलग अलग किस्म के hybridisation है ये। किस तरह की ऑर्बिटल्स का hybridisation होता है, उनमें इलेक्ट्रॉन पहले से हो नहीं हो, कुछ जरूरी है क्या? तो उसका जवाब है, लिखिए, हाफ फिल्ड, फुल्ली फिल्ड और empty, all three types of orbitals can undergo hybridisation. Half filled, fully filled और एम्प्टी, ऑल थ्री ऑर्बिटल्स या all three types of orbitals can undergo hybridisation. अच्छी बात है। फिर <clears throat> एक चीज और, एक्साइटेशन बिल्कुल जरूरी नहीं है, ये आपकी दया पर है। कैसे हमारी दया कैसे होगी मैं आपको बताता हूं। जैसे दो मॉलिक्यूल हैं, मान लीजिए एक फास्फोरस लेते हैं PCl3 और एक है PCl5, ठीक है। फास्फोरस की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कैसी है? Neon three S two three P three ऐसा है। तो आप देखें थ्री एस टू और थ्री पी थ्री ये इस तरह का है, हाँ जी। और पी ऑर्बिटल में एक दो तीन इलेक्ट्रॉन थे, हाँ जी। तो इसकी वैलेंसी कितनी है? तीन। क्या इसमें एक्साइटेशन कराने की जरूरत है? उम, उम, उम। अगर आप PCl3 बना रहे हैं तो वहां पर फास्फोरस को तीन ही बॉन्ड्स बनाने हैं, यहां पर किसी किस्म के एक्साइटेशन की कोई जरूरत नहीं है। अच्छा, और आ, अगर PCl5 बना रहे हैं तो फास्फोरस ने पांच पांच क्लोरीन से अलग अलग बॉन्ड बनाने होंगे, इसका मतलब पांच बॉन्ड बनाने होंगे। अगर पांच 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 बॉन्ड बनाने होंगे तो इसका मतलब आप देखिए थ्री एस थ्री पी के साथ क्या है आपके पास? आपके पास है थ्री डी। एक इलेक्ट्रॉन को उठा के यहां जंप कराना पड़ेगा, इलेक्ट्रॉन को जंप कराएंगे तो क्या होगा? Three S थ्री पी और थ्री डी। तो एस पी थ्री डी इस तरह से ये मिक्स हो सकते हैं और S P three D hybridisation हो सकता है। वो तो ठीक है, पर यहां आपने मिक्सिंग कराई है, सॉरी उसके पहले एक्साइटेशन कराया है। जी हाँ, कैसे क्या देखा? एक्चुअली मैंने देखा कि किस मॉलिक्यूल की बात कर रहे हैं, बॉन्ड्स बनाने कितने हैं ये मैंने पहले देख लिया। अगर तीन ही बनाने थे और फास्फोरस में ग्राउंड स्टेट में तीनों थे तो मुझे एक्साइटेशन की जरूरत नहीं पड़ी, और अगर पांच बनाने हैं और फास्फोरस के पास ग्राउंड स्टेट में तीन ही थे, एक्साइटेशन करा के फिर पांच होते हैं तो करा दिया। तो मौके पर चौका है। हाँ जी, तो आप मॉलिक्यूल देखिए, उसके हिसाब से आप बता सकते हैं कि इसमें पहले एक्साइटेशन की जरूरत पड़ेगी या नहीं। तो excitation is not an essential condition prior to hybridisation.